दोस्तों शुरू करते एक नया वीडियो एक नया मेशिन के साथ इस वीडियो पर आप जो देख रहे हैं एक कंकिट पांप है बेसिकली इसका एप्लिकेशन है यह बिल्डिंग प्रोजेक्ट में और आपका ब्रीज प्रोजेक्ट में कभी-कभी यह डिफ्रेंट अमें जहां पर कंकिट पोरिंग का अप्लिकेशन आता है तो यह यूज होता है यह जो मेशिन का मोडेल है यह सेनी का मेशिन है इसका मोडेल है hbt 4010c5i इसका भी डिफिनेशन है मैं आपको आगे बताता हूँ आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर एक स्पेसिफिकिशन क जिसमें ये मॉडेल है HBT-4010C-5I HB का मतलब है concrete pump ये एक सैनी का लेंग्वेज है T means ये trailer mounted है 4-0 जो है इसका concrete output है मतलब एग घंटे में 40 कुबिक मेटर पारावर concrete output करता है जो 10 का मतलब है ये concrete pressure 10 MPa मतलब 100 बार C means as well technology यहाँ पर 5 है ये 5 दिखने ही रहा है इदर 5 जो है इवो model number है model application number I means India मतलब है इंडिया के लिए manufacture है ठीक है यहाँ पर ये maximum theoretical displacement भी देख सकते हो जो मैं पताया था आपको यहाँ पर ये theoretical है 42 कुबिंग मेटर पार आवर और जो concrete pressure भी है 10 MPa 10 MPa मतलब multiply by 10 होगे आपका 100 बार यहाँ पर जो prime mover जो engine है ये engine के थूँट चलता है जिसमें ये 49 किलोवाट है और इसका total gross weight है 4600 kg इसका अगर मैं overall dimension के बार में बता हूँ तो इसका जो length है लंबा में ये 5600 mm into wheat मतलब चौड़ाई में ये है 2050 और आपका ये height में होगा 2050 ठीक है और ये कब manufacture होई है date of production अब देख सकते हैं 4 2022 में और ये आपका हो गया serial number चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या क्या component है यहाँ पर जो आप देख रहा है इस side में ये है आपका operating panel जहाँ जिस side से operating होता है उसको बोलते operation side और operator side operator side में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक control panel दिया हुआ electrical control panel है यह यहाँ पर आपका greasing system जब machine चलता है तो यह चलता है plunger के थूँ मैं इसके बाद में इसका operation पता तो कैसे कम परता है यहाँ पर आप देख सकते हैं control block दिया हुआ है जो hydraulic system को circulate करता है यहाँ पर आप देख रहा है यह जो टैंक है hydraulic tank जिसका capacity है टैंक का 320 लिटर बड़ टोटाल 6 लिटर पकड़ जाए मतला लगबाग यह 400 लिटर का असपास इसमें 380-400 लिटर का असपास पड़ेगा पूरा system में यहाँ पर आपका यह hydraulic level gauge है जहां से आप देख सकते हैं आपका hydraulic tank में कितना oil है अभी कम है या ज्यादा है जो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर यह दिया हुआ एक temperature sensor जो system को बताता है आभी at present जब machine चलेगा या अभी भी कितना temperature sensor यह पैने लोट करने के बाद बता चलता है यहाँ पर जो दिया हुआ एक छोटा सा control block यह particularly agitator rotation के लिए यूज होता है agitator के आप बाद बे आपको बताता हूँ यहाँ पर आप देख सकते pump है दो pump इसमें यूज हो रहा है यह बड़ा जो pump आप देख रहा है हो red color का यह pump drive cylinder moment के लिए यूज होता है और एक छोटा वाला जो gear pump है यह आपका agitator rotation के लिए यूज होता है और उपर में आप जो देख रहा हूँ यह cooling system है जो hydraulic cooler बोलते हैं यह भी hydraulic के लिए operate होता है यह hydraulic motor के थूप और यहाँ पर एक बड़ाशा एक fan दिया हुआ है जो जैसे मोटर घूमेगा hydraulic motor तो फैम को खुआएगा cooling के लिए चले दूसरे साट पर आते हैं यहाँ पर यह towable है यहाँ से आप खीच सकते है machine को खीच के दूसरे जगा में ले जा सकते हो और यह जो है आपका drawing के लिए और आपका guide wheel है यह में नीचे आप देख सकते हो एक wheel लगा हुआ है यह आपका उपर नीचे करके आप adjust कर सकते हो machine को बराबर प्लेस करने के लिए पिछे में यह एक plate दिया हुआ है cylinder के ठीक पिछे यह plate को आप इसमें high pressure low pressure भी कर सकते हो बाद में एक वीडियो बना के आपको share करूँगा कैसे high pressure low pressure करना है ठीक है आए आप non operating side में चल देए है इसमें जो engine दिया हुआ है वो kilo square का engine है जिसका model है HA494 मतलब है horizontal air cooled है और 494 का मतलब है 4 जो है इसका cylinder है number of cylinder मतलब 4 cylinder है इसमे 94 means इसका हो गया CC मतलब स्टोक length एक एक cylinder का जो volume होगा वो 94 CC का होगा यहां पर एक alternator है यह starter है starter ओके यहां पर आप देख सकते हो एक accumulator दिया हुआ है जहां पर nitrogen store किया जाता है जो कि इसका भी application है आगे में बताऊंगा details में आपको दिखे चलिए आगे चलते हैं देख लेते hopper पीछे में जो दो cylinder दिया हुआ है इस क्यूबिक मीटर मीन्स हो गए आपका 600 लिटर के अपर का capacity है यहां पर अंदर आप देख सकते हो जो agilator blade है जो कंकीड को जब आप स्टोक नहीं ले और आइडेल में रहता है तो कंकीड ताब की proportion homogeneous mix रहे इसके लिए ब्लेड घुमता रहता है और mix cream को बराबर रखता है यह अगे बेज़ता है मेशीन यह जो मेशीन का पूरा वीव है और जो agilator shaft है इसको घुमाने के लिए यहां पर एक motor दिया गया है यह hydraulic motor agilator motor है इसके थू जो अंदर का जो blade है यह blade घुमता है लास्ट जो है इसका प्रिशर चिक करने के लिए आप एक वाल कोग दिया हुआ है agilator pressure normally 110 बार रहता है इसको जैसे आप घुमा दोगे 90 बना दोगे घुमा के जैसे मैं दिखा तो आपको यह 90 बन गया मतलब प्रिशर लोग होगे आगे भेल नहीं भेजेगा तो back pressure की एडो कि यहाँ पर gauge आपको दिखा देगा यह agilator बहला प्रिशर पर 110 बार 120 बार दिख क्ते रहे हैं डन्यवाद